Redmi के Note 10 Pro और Pro Max device के लिए यहाँ पे अनदर HyperOS का एक लेटेस्ट अपडेट आ गया है, जो कि इस बार ये इंडोनेशियन वर्जन के ऊपर रन कर रहा है। यानी इंडोनेशिया का जो अपडेट आया था उसे मॉडिफाइड किया गया है ताकि ये बाकी डिवाइस में काम करे और कुछ अच्छे खासे चेंज करे गए हैं। और ये जो वर्जन है 1.0.1 है, जहाँ पे आप देखो बीच में आईडी भी लिखा हुआ आपको मिल जाता है, जहाँ पे इसका पूरा इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा कि रोम कैसा है, क्या क्या एडवांटेज आपको यहाँ पे मिलते हैं और इसे यूज़ करना है या नहीं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करिए, क्योंकि आपका एक लाइक हमें काफ़ी मोटिवेट करता है। आप देखो कि ऐप्स ओपनिंग और क्लोजिंग की बात करते हैं तो ये पहले से काफ़ी ज़्यादा बेटर और इम्प्रूव आपको जो यहाँ पे नज़र आता है, बट स्टार्टिंग पे ऐसा नहीं रहेगा, थोड़ा सा आपको स्लो टाइप का फील होगा। लेकिन हाँ, कुछ देर के यूजेज के बाद, कुछ ऐप्स को ओपन एंड क्लोज करने के बाद इसमें इंप्रूवमेंट आपको नज़र आता है। तो ये थोड़ा बहुत तो इशू जो है ना स्लो वाले, ये हर जगह आपको HyperOS के इस डिवाइस में देखने को मिलेगा। लेकिन हाँ, यहाँ पे Realme में काफ़ी हद तक बेटर परफॉर्म करते हुए नजर आता है। बाकी सुपर फोल्डर आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे जो विजर्स है वो चाइना वाला ऐड किया गया है, तो ये सबसे बड़ा एडवांटेज मैं कहूँगा कि किया गया, जो कि मुझे पर्सनली अच्छा लगा है। Global कह लो या इंडोनेशिया कह लो, काफ़ी हद तक सिमिलर होते हैं। इसके अंदर ये चीज़ चेंज करे गए, ये मुझे पसंद आया, जिसकी वजह से आप सुपर आइकन यूज कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे नोट का सुपर आइकन यूज कर रहा हूँ। बाकी यहाँ पे एक्स्ट्रा जो पेड वाले विजेट्स है वो भी आप यूज कर सकते हो और Global टाइप का यूआई का बेनिफिट भी आप यहाँ पे ले सकते हो। बाकी माई डिवाइस में आपको ये स्टेबल वर्जन पे रन करते हुआ नज़र आता ही है और स्टोरेज साइज आपको यहाँ पे 11.2 देखने को मिल जाता है। बाकी नीचे की ओर आते हैं तो डिटेल एंड इन्फो के अंदर आपको दिखाई देता है Android 14, जहाँ पे वन वन का सिक्योरिटी पैच है, जो कि कह सकते हैं कि एक दो मंथ पुराना है, लेकिन हाँ लेटेस्ट में ही है ये। उसके बाद यहाँ पे जो एनिमेशन है देखो यहाँ पे स्प्रिंग वाला ऐड कर दिया गया है, जो कि स्पेशली चाइना में नज़र आता है, उसके अलावा कहीं और नज़र नहीं आता। बाकी एडिशनल सेटिंग में आते हैं तो ये इंडोनेशिया वाला पे रन कर रहा है, तो सारे लैंग्वेज आपको यहाँ पे मिलेंगे Global के, जो कि सही है। बाकी यहाँ पे जो फ्लोटिंग विंडो वगैरह मिल जाते हैं, साइड बार वगैरह मिल जाते हैं HyperOS वाले, वो आपको वर्किंग देखने को मिलते हैं, जो कि आप यहाँ पे आसानी से है जो यूज कर सकते हो, इनमें कोई दिक्कत नहीं आता। बाकी वही आपका है जो मेमोरी एक्सटेंशन की स्पेस, सेकंड स्पेस मिलता है। बैटरी के अंदर इन करते हैं तो यहाँ पे आपको मिलता है बैटरी प्रोटेक्शन, जहाँ पे यहाँ पे चार्जिंग ऑटो डिस्कनेक्ट का ऑप्शन है, जहाँ पे आप लिमिट सेट कर सकते हो कुछ इस तरीके से। बाकी कितना टेम्परेचर है, कितने बार चार्ज हुआ, अभी मैंने जस्ट एक बार चार्ज किया था वो यहाँ पे दिखा रहा है, जो कि सही काउंट करता है। बाकी बैटरी हेल्थ कैसा है तो एक्सीलेंट है भाई, काफ़ी सही बात है। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है वही सारे ऑप्शंस वगैरह और स्क्रीन ऑन टाइमिंग भी यहाँ पे ऐड करा गया है। इसके अलावा ऐप्स के अंदर वही नॉर्मल सी चीज़ आपको मिलती है। प्राइवेसी एंड प्रोटेक्शन के अंदर देखो चाइना वाला जो ये लुक है ना वो यहाँ पे ऐड है, तो ये अच्छे खासे चेंज यहाँ पे किए गए हैं, जो कि ऑफिशियली Global में ये नज़र नहीं आता। बाकी फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट की बात करते हैं तो यहाँ पे हमारा जो फेस अनलॉक है वो वर्किंग रहता है और यहाँ पे अगर फिंगरप्रिंट की बात करें तो ये भी हमारा काम कर रहा है। बाकी हमारा जो एओडी है ये भी आपका जो वर्किंग रहेगा अगर आप एओडी यूज कर रहे हो तो, अदरवाइज नहीं कर रहे तो मत करो।
साउंड के प्रोफाइल में आपका जो डॉल्बी वगैरह काम करता है और ये जो साउंड है, टच है, ये भी आपको जो वर्किंग देखने को मिलते हैं, तो इसमें दिक्कत नहीं आती। बाकी डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में जो डार्क मोड है हमारा ये काम करता है, तो अगर आप यहाँ पे डार्क मोड एक्टिवेट करते हो तो ये आपका है जो काम करेगा और सारे ऐप्स को ये डार्क में चेंज कर देगा। बाकी ऑटो ब्राइटनेस भी हमारा सही काम कर रहा है, स्मूथ ट्रांजिशन का ऑप्शन मिल जाता है। रिफ्रेश रेट भी यहाँ पे दिया गया है, जहाँ पे आपको 160, 90, 120 मिलता है, जहाँ पे वन फोर्सफुली 120 को इनेबल करके देता है। बाकी यहाँ पे आपको मिलता है एक्स्ट्रा डिम का ऑप्शन, जो कि यहाँ पे आप है जो अपना ब्राइटनेस वगैरह कम कर सकते हो, आप नाइट में यूज कर रहे हो तो। और यहाँ पे होम लॉन्चर, जहाँ पे ज़्यादा चेंज आपको नहीं मिलता, लेकिन हाँ ये स्वाइप अप होम स्क्रीन का आपको मिलता है। उसके बाद यहाँ पे एनिमेशंस वगैरह है और वही डिफ़ॉल्ट वाली चीज़ आपको देखने को मिलती है, इसमें ज़्यादा चेंज वगैरह नहीं किया गया, ये आपको नॉर्मल ही है जो नज़र आता है। वहीं पे कंट्रोल सेंटर वही सेम टू सेम HyperOS वाला मिलेगा। वहीं पे अगर इसकी हम बात करें डायनेमिक की, तो ये आपको आईफोन टाइप के लुक में नज़र आता है, तो इसमें भी ये थोड़ा चेंज करा गया, जो कि ये पर्सनली मुझे अच्छा लगा है। उसके बाद नोटिफिकेशन एरिया के अंदर आपको नोटिफिकेशन स्टाइल देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे नोटिफिकेशन हिस्ट्री आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे कितने आइकन रखने हैं वो आपको है, स्पीड मीटर वगैरह है और बाकी वही सेम कॉमन। और हाँ, यहाँ पे इन्हेंस नोटिफिकेशन का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि ये रहा, और ये नॉर्मली आपने कस्टम रोम में देखा ही है, जो कि AOSP वाले रहते हैं। अनदर लॉक स्क्रीन में कुछ भी नया आपको मिलता नहीं है। वॉलपेपर पर्सनलाइजेशन जो कि ग्लोबल टाइप के रूम में आता नहीं, सिर्फ चाइना में रहता है, बट यहाँ पे ऐड किया गया है, जहाँ से आप अपने एओडी को एक्सेस कर सकते हो, यूज कर सकते हो, जो भी आपको एओडी यहाँ पे अच्छा लगता है बस इस तरीके से अप्लाई कर लेना है और आपका यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा और आप एओडी यहाँ पे सेट कर सकते हो। और यहाँ पे आप देखो कि एओडी हमारा जो शो नहीं कर रहा है, जबकि यहाँ पे करना चाहिए था। तो यहाँ पे एक छोटा सा मैं कहूँगा कि ग्लिच है जो कि हमारे एओडी से रिलेटेड है, एओडी हमारा काम नहीं कर रहा। अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो टाइमिंग वगैरह भी दिया गया है, टेन सेकेंड का भी ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, बट एक्चुअली में जो एओडी है वो आपको यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा है, सिर्फ और सिर्फ हमारा है जो लॉक स्क्रीन ही काम कर रहा है। तो एक यहाँ पे मुझे बग देखने को मिल जाता है इस रोम के साथ, जो कि एओडी का। तो अगर आप एओडी यूज करते हो तो ये दुख वाली बात है, अगर नहीं करते तो कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए आपको एओडी से रिलेटेड। बाकी यहाँ पे वही सारे कॉमन ऑप्शन है और ये सिस्टम ऐप अपडेटर यहाँ पे दिया गया है, बट ये ओपन नहीं होता, तो ये रिमूव होता तो बेटर होता, बट नहीं रिमूव है कोई बात नहीं। इसके बाद अगर हम इसके कैमरे की बात करते हैं तो यहाँ पे जो कैमरा है वो इसका डिफॉल्ट वाला MIUI वाला ही है, इसमें HyperOS वाला कैमरा अपग्रेड नहीं किया गया, लेकिन हाँ कैमरा हमारा काम कर रहा है, कोई भी टिंट वगैरह का इशू नहीं है, ये सारी चीज़ें मैंने चेक करी है और इसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आया। बट देखा आपने अभी आइकन है जो अटक अटक के है जो लैंड होते हुए नजर आया आपको, तो ये चीज़ें आपको सम टाइम कभी कभी नोटिस होगी और कभी कभी नोटिस नहीं होगी, और ये जाहिर सी बात है इस डिवाइस में होने वाला ही है अब जितने भी HyperOS के अपडेट आएंगे। तो ये आपको देखना है कि आप इसे ट्राई करोगे, यूज करोगे या नहीं। यहाँ पे आपको कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें देखने को मिलती है वीडियो टूल बॉक्स के अंदर, जैसे कि टू के अपस्केल स्टाइल, डॉल्बी और बाकी अदर ऑप्शन। कस्टम पे आते हैं तो यहाँ पे आपको थिएटर मोड में देखने को मिलता है डॉल्बी के और एक्स्ट्रा फीचर्स वगैरह जो कि सही काम करते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं अपने हैं जो कि वीडियो टूल बॉक्स के अलावा गेम टर्बो का। तो गेम टर्बो में आपको क्या कुछ देखने को मिलता है मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो ये रहा हमारा गेम टर्बो, जहाँ पे आपको देखने को मिलता है बैलेंस के अलावा वही सेम परफॉर्मेंस मोड, और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है साइन और टाइमर, रिकॉर्डर और वॉइस चेंजर वगैरह का, ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। यहाँ पे एक दो ऑप्शन और नए ऐड किए गए हैं, इसके अलावा और कुछ आपको नया देखने को नहीं मिलता।
बाकी रही बात इस रोम का परफॉर्मेंस कैसा निकल के आता है, तो आते हैं अपने टेस्ट रिजल्ट वगैरह के ऊपर, ठीक है। तो सेटअप के टाइम पे बाय डिफ़ॉल्ट मुझे जो सिस्टम के ऐप्स देखने को मिले थे कुछ ये रहे और कुछ ये रहे, इतने ही सिस्टम के ऐप्स मिलते हैं, बाकी आप अपने हिसाब से डाल सकते हो। अनदर ये है फर्स्ट टाइम का अनटू स्कोर जो कि ठीक है, बट सेकेंड टाइम ये थोड़ा इंप्रूव हो जाता है, यानी वन डे के बाद, तो ये अच्छा लगा मुझे। वहीं पे अगर हम बात करते हैं अपने गीक बेंच की, तो यहाँ पे दोनों काफ़ी अच्छा आया है, सिंगल और मल्टी, और हमारा सी पी यू टोटल एक लाख तिरासी हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे एक लाख पचास हज़ार है, जो कि ये भी काफ़ी अच्छा है, जहाँ पे एटी नाइन का परसेंटेज देखने को हमें मिलता है। साथ ही साथ यहाँ पे बैटरी ड्रॉप 45 के बाद मॉर्निंग में आता है 44, जो कि यहाँ पे जो ड्रॉप गया है वो है वन परसेंट टेन आवर्स के अंदर, तो ये एक काफ़ी अच्छा खासा स्टैंड बाय मुझे देखने को मिला है टाइमिंग वगैरह। बाकी गेमिंग में आपका जो 90 अनलॉक किया गया है, तो कुछ लोग के कमेंट आए थे लास्ट टाइम कि क्या एक्चुअली में ये 90 देगा। I know कि ये प्रोसेसर कैपेबल नहीं है, इसका मतलब ये है कि जब भी एक्स्ट्रा सेटिंग अनलॉक रहता है तो आपको जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग का एफपीएस मिलता है उससे थोड़ा बेटर एफपीएस मिलेगा, तो ये एडवांटेज होता है। तो कुछ लोग जो मेरे रेगुलर व्यूअर है वो उन्हें समझ में आता है, लेकिन जो नए हैं वो सिर्फ इसका मजाक बनाते हैं कि भाई ये 90 देगा तो बाकी अदर फ़ोन का क्या काम। तो ये सिर्फ 90 अनलॉक इसलिए कर रहा है ताकि आपका डिफ़ॉल्ट एफपीएस से थोड़ा बेटर एफपीएस आपको मिल सके और बाकी अदर सेटिंग का भी आप यूज कर सको। अगर नॉर्मल प्रोसेसर ही इस तरीके से काम करने लग जाए ट्रिक लगा के, तो भाई महंगे महंगे फ़ोन की क्या ज़रूरत होगी। तो ये समझने वाली बात है, जो कि नए यूजर्स थोड़े कॉमेडी टाइप में लेके चले जाते हैं इस वर्ड को, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना। बाकी यहाँ पे आप देखो कि 90 अनलॉक किया है, साथ ही साथ फोटो स्टोरेज भी अनलॉक कर दिया गया, जो कि ग्लोबल टाइप के रूम में होता नहीं है। तो एक और बड़ा एडवांटेज आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। साथ साथ किसी भी स्क्रीनशॉट के अंदर आप अपने डिवाइस का फ्रेम ऐड कर सकते हो, जो कि मैंने यहाँ पे ऐड कर रखा है, जो कि देखने में काफ़ी सही लगता है। बट यहाँ पे इसका सेकंड डिसएडवांटेज यहाँ पे कहें या बग कह लें, जैसा कि पहला एओडी, दूसरा यहाँ पे डिवाइस का सर्टिफाइड नहीं होना, यानी सी टी एस आपका प्रोफाइल फेल रहता है, तो इसमें थोड़ा सा दिक्कत आएगा अगर आप बैंकिंग ऐप यूज करते हो तो। बाकी चार्जिंग स्पीड अच्छा लगा, जो कि 29 में 47 जाता है, अच्छी बात है, और कोई भी हीट वगैरह गेन मुझे देखने को नहीं मिला। वहीं पे वॉल्यूम स्टाइल की बात करें तो नॉर्मल वाला ही दिया गया है। बाकी पावर मेनू की बात करें तो यहाँ पे पावर मेनू अगर हम देखते हैं यहाँ पे तो ये भी नॉर्मल दिया गया है। और हाँ, यहाँ पे वॉल्यूम में आप एक्स्ट्रा एडवांटेज वाला है जो एक्स्ट्रा मिलता है ना आइकन, जिससे नोटिफिकेशन आप कंट्रोल कर सकते हो, वो भी आप यहाँ पे कर पाओगे। बस उसके लिए आपको आना है साउंड के प्रोफाइल पे और लास्ट में जाना है अपने है जो एडिशनल सेटिंग पे और इन सेटिंग को ऑन कर लेना है। तो ये छोटा सा काम करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन साउंड कंट्रोलर भी देखने को मिल जाएगा। तो ये टोटल चीज़ें यहाँ पे रहती है और रोम मुझे एक्चुअली में अच्छा लगा है। अगर आपको ग्लोबल टाइप के रोम पसंद आते हैं, ज़्यादा डिफरेंट टाइप का नहीं, तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। लेकिन हाँ, दो कॉमन बेसिक जो इशूज़ हैं बड़े वाले, जैसे कि एओडी, अगर आप उसे यूज नहीं करते तो उसे इग्नोर कर सकते हो। दूसरा बैंकिंग ऐप, अगर बैंकिंग भी यूज नहीं करते तो उसे भी इग्नोर मार सकते हो। अदरवाइज इन दोनों की वजह से आप इस रोम को इग्नोर कर सकते हो, तो मर्जी आपकी है। रही बात इसे डालना कैसे है, तो इस रोम का I think hybrid ROM available है, तब इसे अपने Twrp से डालो या फिर है जो बैट फाइल को रन करके। जैसे ही आप डालना चाहो Installation Guide आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, जिसमें मैंने दोनों तरीके बता रखे हैं। उन दोनों को फॉलो करते हुए जो भी आपको अच्छा लगे वो फॉलो करके इसे आप डाल सकते हो अपने फ़ोन के अंदर, तो उसे ज़रूर फॉलो कर लेना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, बाय। आ चुका हमारा बूट एनिमेशन जो कि HyperOS का लोगों के साथ आपको देखने को मिलता है। तो टोटल यही चीज़ आपको यहाँ पे नज़र आती है। तो I hope कि ये रोम आपको पसंद आया होगा। आप अगर डालना चाहते हो तो डालो और अपना ओपिनियन जरूर शेयर करना है, क्योंकि रोम मुझे रियल में अच्छा लगा है। बस एक कमी लगी वो है सी पी यू टोटल का अच्छा खासा रिजल्ट ना होना। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.